राधे कृष्णा फ्रेंड्स, वेलकम करती हूँ आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आज जो मैं बनाने जा रही हूँ वो है navratri special dress for kanhaji, जिसके लिए मैंने कुछ इस तरह से बांधनी प्रिंट में फैब्रिक ले लिया है। ये मल्टीपल कलर फैब्रिक है, तो आपको इस पर ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ेगा। मैंने यहाँ पे 22 बाई टू एंड हाफ इंच की स्ट्रिप ली है। इस स्ट्रिप को हम तीनों साइड से हैम कर देंगे। आप अगर चाहो तो इसके एक साइड पे इस तरह से लेस लगा सकते हो, कोई भी लेस मैंने नहीं लगाई, मैंने जस्ट इसको हैम किया है थ्री साइड से। अब फोर्थ साइड में हम इस तरह से इसमें चुन्नटें ऐड करेंगे, जिससे कि घेरा रेडी हो जाएगा। इस तरह से आपको चुन्नटें ऐड कर लेनी है। kanhaji की कमर के अकॉर्डिंग साइज़ रख लीजिए ऊपर का और चुन्नटें ऐड कर दीजिए। तो ये देखिए, चुन्नटें ऐड करने के बाद ये अपने आप राउंड शेप में बन के रेडी हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, चोली बनाएंगे। चोली बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक स्ट्रिप यूज़ की है सेम फैब्रिक की। इस स्ट्रिप की लेंथ मैंने साढ़े सात इंच ली है, आप देख पा रहे होंगे, ये देखिए। और विड्थ जो है टू एंड हाफ इंचज़ की है। अब हम इसको या तो हम सिंपली इस तरह से स्ट्रिप रेडी कर सकते हैं जैसे हम नॉर्मली चोली के लिए करते हैं, या फिर इसको डबल फोल्ड करिए और गोटा लेस लीजिए जो स्पेशली हैमिंग के लिए आती है, टिशू गोटा लेस। इसको इस तरह से दोनों साइड पे हैम कर दीजिए, जिससे ये ग्रेसफुल सी चोली बन के रेडी हो जाएगी। ये देखिए, दोनों साइड पे हैम कर दी है मैंने लेस को। अब हम इसको हाफ हाफ में कट कर लेंगे। तो हाफ हाफ में कट करने के बाद हम इसको एज अ चोली अटैच करेंगे। किस तरह से, इस तरह से रखेंगे इसको और स्टिच लगाएंगे। देन इसी को लूप शेप में फोल्ड करके अगेन लेके आएंगे फ्रंट साइड पे, घेरे वाली साइड पे, और अगेन स्टिच लगाएंगे। इसी तरह से हमको दोनों स्ट्रिप्स को अटैच करना है। और आपको अगर स्ट्रिप थोड़ी सी ज़्यादा है स्ट्रिप की विड्थ, तो आप क्या करिए, आप ओवरलैप कर दीजिए दोनों स्ट्रिप्स को, उससे एक इल्यूज़न भी क्रिएट होगा और पैटर्न भी बन जाएगा। ये देखिए, मैंने भी हल्का सा ओवरलैप किया है जब मैंने सेकंड स्ट्रिप शुरू की है। तो ये है इसका फाइनल लुक। ये पहनाने के बाद कुछ इस तरह की लगती है, आप देख पा रहे हैं। ये बहुत ही क्यूट सा आउटफिट बन के रेडी हो जाता है और इसमें हमारा कोई ज़्यादा कॉस्ट भी नहीं लगता। लेसेस वगैरह टोटली हमने स्किप कर दी है। तो अगर आपको भी कुछ हल्का फुल्का सा अपने kanhaji के लिए बनाना है तो आप इस तरह की ड्रेस बना सकते हैं। ये पहनाने के बाद kanhaji बहुत ही प्यारे लगते हैं, क्योंकि इसमें मल्टीपल कलर ऑलरेडी आ चुके हैं। तो आपको ये ड्रेस कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। राधे कृष्णा फ्रेंड्स।